Subscribe to Success and press the bell icon to get all the latest videos.
Good evening everyone, welcome to Adda, sorry welcome to Success. आप सभी का स्वागत है। आज हमारा सॉइल का नेक्स्ट लेक्चर है जिसमें हम परमेबिलिटी के बारे में बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले रोज़ की तरह सभी लोग बताएंगे वो सब सभी लोग कैसे हैं, और साथ में ये भी बताएं कि किसी भी लेक्चर में अभी तक जो भी कोई भी डाउट रहा हो तो वो ज़रूर पूछें, ताकि हम किसी भी डाउट को लेके आगे ना बढ़ सकें। क्योंकि एग्ज़ाम के अंदर हर एक क्वेश्चन हम लगा के आएंगे। अगर टॉपिक पढ़ के जा रहे हैं तो सारे के सारे क्वेश्चंस उस टॉपिक से रिलेटेड हमारे एग्जाम के अंदर क्या होंगे, बिल्कुल लगा के आएंगे हम। क्लियर रहेगी बात? तो सभी लोग मुझे बताएंगे कैसे हैं, क्योंकि हमारा एक एंथम है जिसको हम रोज़ शुरू करते हैं, सिविल रॉक्स। बिल्कुल, तो सभी लोग बताएं। देख रहा हूँ जैसे मैं रिक्की शर्मा जी आ चुके हैं, विजय गुप्ता जी कह रहे हैं वो लाइव नहीं देख पाएंगे, कोई बात नहीं विजय गुप्ता जी आप बाद में देख सकते हैं। Aman Goyal ji good evening, Alok Raj ji good evening, Narendra ji good evening, Vishwajeet Sahu ji good evening. ठीक है, अमन गोयल जी को कोई दिक्कत नहीं है। रिकी शर्मा जी बस बस बढ़िया है, आप इसी तरह से कंसिस्टेंसी के साथ लगे रहिए। आज दीपिका खरे जी नहीं दिख रही हैं, क्या कारण है इसका? इंजीनियर अड्डा जी भी कल गायब थे ये। विकास कुमार जी गुड इवनिंग, बस बढ़िया है। ठीक है, अतुल जी गुड इवनिंग। तो सभी लोग जल्दी जल्दी इकट्ठे हो जाएं ताकि हम टॉपिक को आगे बढ़ा सकें और देखें परमेबिलिटी ऑफ the soil किस तरह से निकाली जा सकती है, क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं जो कि परमेबिलिटी ऑफ the soil को क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं। तो परमेबिलिटी की हमने बात की भी थी लास्ट टू लास्ट लेक्चर में थोड़ी बहुत, तो उसको हम दोबारा रिपीट कर लेंगे, कोई बात नहीं है। जो आज नया है वो भी देख लेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहे हैं, सी पेज कल बढ़िया था सर। विश्वजीत जी बिल्कुल, हम नोट्स तैयार कर लिए हैं आपके सारे लेक्चर से। विकास कुमार जी बिल्कुल नोट्स भी तैयार करते रहिए। तो जो भी बच्चा यहाँ पे है, जो भी वीडियो को देख रहा है, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि जो भी आप मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ उसको आप क्या करना है, आपको घर में अपने आप से लिखते रहना है। नोट्स के फॉर्म में अपने आप तैयार होता चले जाएगा और जब आप देखेंगे एग्जाम्स के नज़दीक पहुँचेंगे तो वो बहुत एक खूबसूरत सा आपको बिल्कुल आपका जैसा लव लेटर जैसा नज़र आएगा। क्यों? क्योंकि वो आपका खुद का लिखा हुआ है और एक एक शब्द आपको अपने आप से बिल्कुल समझ में आएगा। ठीक है, चलिए तो परमेबिलिटी की बात कर लेते हैं। Permeability of the soil, ठीक है, परमेबिलिटी के बारे में मैंने बात की थी पहले भी कि परमेबिलिटी क्या है, एक एबिलिटी है मटेरियल की जो क्या करने देता है, फ्लूइड को उसके थ्रू पास होने देता है। फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं हम कि भाई ये मैं मान लेता हूँ एक सॉइल का सैंपल है। अगेन क्या है, एक सॉइल का सैंपल है, इसके अंदर मैं ये सॉइल के सॉलिड्स आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ अगेन। चलिए तो सभी लोग जल्दी जल्दी इकट्ठे हो जाएं, वीडियोस को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। चलिए तो अब मैंने क्या किया, एक फ्लूइड को मैंने यहाँ से पास कराया। वो फ्लूइड ऐसा भी हो सकता है यहाँ से पास हो जाए दूसरी तरफ से या नहीं भी हो। तो अगर मैं किसी कंडीशन में मान लेता हूँ, जैसे एग्जाम्पल किसका ले लेता हूँ, स्टील का। अगर मैं ये स्टील का मैं, मैं मान लेता हूँ एक सैंपल है, यहाँ से अगर मैं क्या करूँगा, पानी फ्लो कराऊंगा तो कुछ यहाँ से फ्लो होके नहीं निकलेगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कहीं भी जगह नहीं है। लेकिन ऐसा सॉइल में नहीं होता। सॉइल में क्या होगा कि आप अगर इसके अंदर क्या कराते हैं, पानी एक तरफ से फ्लो कराते हैं, दूसरी तरफ से क्या हो जाएगा, सीप करके निकल आएगा। और यही क्या है, इसकी एबिलिटी है सॉइल की, जो पानी को अपने थ्रू क्या होने दे रहा है, पास होने दे रहा है। जैसे आप कपड़े से क्या करते हैं, पानी को छानते हैं, ठीक है, कपड़े से जैसे ऊपर से पानी डालते हैं नीचे से निकल जाता है। क्यों? क्योंकि कपड़ा क्या है, परमिएबल है, वो क्या कर रहा है, पानी को परमिट होने दे रहा है अपने थ्रू। माय डियर फ्रेंड्स, तो इसी तरह मैं कह सकता हूं कि अलग अलग सॉइल भी अलग अलग परमेबिलिटी शो कर सकते हैं। कोई ज़्यादा परमिएबल भी हो सकता है, कोई कम परमिएबल भी हो सकता है। अब हमें पता है कि हम सॉइल को मेजरली दो क्लास में क्लासीफाई करते हैं, एक कोर्स ग्रेन सॉइल और एक फाइन ग्रेन सॉइल। अगर कोर्स और फाइन ग्रेन सॉइल में भी मैं बात कर लूँ तो हमारे पास क्या था, एक ग्रेवल था, एक सैंड था, एक सिल्ट था और दूसरा क्ले था। तो मतलब हर किसी की अपनी अपनी एक परमेबिलिटी होनी चाहिए। सही रहेगी बात? अगर हर किसी की अपनी अपनी एक परमेबिलिटी है तो मैं एक अंदाजा आपको परमेबिलिटी का यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है। के परमेबिलिटी को मैं यहाँ पे के से डिनोट करता हूँ। अगर मैं ग्रेवल की बात करूँ तो ग्रेवल की permeability less sorry greater than one centimetre per second, ठीक है, सेंटीमीटर पर सेकंड में। दूसरी बात ध्यान देने की बात यह है कि मैं परमेबिलिटी को की जो यूनिट है वो सेंटीमीटर पर सेकंड या फिर मीटर पर सेकंड कहता हूँ। जनरली मैं सेंटीमीटर के साथ काम करता हूँ। क्लियर रहेगी बात? तो सेंटीमीटर पर सेकंड। अगर मैं सैंड पे आ जाऊं तो सैंड में जो परमेबिलिटी है वो कुछ वन से लेके ten to the power minus three centimetre per second के बीच में कुछ रहेगी। अगर सिल्ट में आ जाऊं तो ये ten to the power minus three से लेके ten to the power minus seven तक चली जाती है सेंटीमीटर पर सेकेंड में। और अगर मैं क्ले की बात करूं तो this is less than ten to the power minus seven centimetres per second. तो माय डियर फ्रेंड्स, ये आपको याद रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि एग्जाम के अंदर क्या करेगा, आपको एक वैल्यू प्रोवाइड कर देगा और आपसे पूछेगा which type of soil is this, silt, sand, gravel और क्ले। तो आप उसकी वैल्यू को देख के पहचान के बता सकते हैं कि ये सैंड है, क्ले है, क्या है, क्योंकि उसकी परमेबिलिटी की वैल्यू अब आपको क्या है, नोन है। क्लियर रहेगी बात?
दूसरी बात ये भी ध्यान रखनी है कि परमेबिलिटी को हम और क्या कहते हैं, हाइड्रोलिक कंडक्टिविटी भी कहते हैं माय डियर फ्रेंड्स, ठीक है। तो परमेबिलिटी को अगर कहीं पे आपको हाइड्रोलिक कंडक्टिविटी लिखा मिल जाता है तो उसको भी आप पहचान सकते हैं, क्योंकि वो उसका मतलब क्या है, परमेबिलिटी ही है। क्लियर रहेगी बात। तो अब ये हाइड्रोलिक कंडक्टिविटी, परमेबिलिटी की जब भी, भी बात होती है तो आप एक बात हमेशा याद रखेंगे, जैसे ही परमेबिलिटी का नाम आएगा आपके दिमाग में एक लॉ आ जाना चाहिए जिसे मैं कहता हूं डार्सीज लॉ। ये डार्सीज लॉ क्या कहता है इसको देखते हैं। दीपिका खरे जी भी आ चुकी हैं, चलिए लिंक ओपन नहीं हो रही थी, ओके कोई बात नहीं। चलिए सभी लोग ध्यान देंगे, अभी तक की सारी बातें मुझे लगता है अभी तक क्लियर होंगी। अगर मैं बात करूं आगे डार्सीज लॉ की, तो डार्सीज लॉ कहता क्या है पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है। डार्सीज लॉ, डार्सीज लॉ बहुत सिंपल सा है और बहुत छोटी सी बात बोलता है डा, कि डार्सीज लॉ ये कहता है, अकॉर्डिंग टू डार्सीज लॉ, ठीक है, फॉर लैमिनार फ्लो, फ्लो कैसा है, laminar, laminar flow in a saturated soil mass, saturated soil mass, velocity of flow, velocity of flow is directly proportional to hydraulic gradient. किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट के। मैं रिपीट कर देता हूं कि डार्सीज लॉ क्या कहता है। डार्सीज लॉ ये कहता है कि अगर फ्लो कैसा है, लैमिनार है और किसमें, सैचुरेटेड सॉइल मास में है, तो फिर velocity of flow hydraulic gradient के क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। मतलब मैं कुछ ये लिख सकता हूं। और हाइड्रोलिक ग्रेडियंट क्या होता है इसके बारे में हम लास्ट लेक्चर में बात कर चुके हैं माय डियर फ्रेंड्स। अगर मैं इस प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटा दूं तो v क्या हो जाएगा, के आई के बराबर हो जाएगा, और यहाँ पे के क्या होगा, कोएफिशिएंट ऑफ परमिएबिलिटी होगा। क्या होगा, कोएफिशिएंट ऑफ परमिएबिलिटी, जिसकी यूनिट आप सभी लोग जानते हैं सेंटीमीटर पर सेकेंड, या फिर आप मीटर पर सेकेंड भी कह सकते हैं। क्लियर रहेगी बात। चलिए अब मैं ये जानता हूं वेलोसिटी क्या है, के इंटू आई है। दूसरी बात मैं ये भी जानता हूं कि डिस्चार्ज क्या होता है। डिस्चार्ज जिसको मैं यहां पे क्यू से डिनोट कर देता हूं, डिस्चार्ज क्या होता है, एरिया इंटू वेलोसिटी।
अगर मुझे किसी सॉइल के अंदर कितना डिस्चार्ज होगा ये निकालना है, वेलोसिटी तो मैं ऑलरेडी जानता हूँ डार्सी के अकॉर्डिंग क्या होता है, के इंटू आई होता है, बस एरिया मुझे पता होना चाहिए। तो मैं ऐसा कह सकता हूँ discharge equals to A K I, या फिर मैं थोड़ा सिंपल सा लिख देता हूँ के आई ए, सुनने में थोड़ा अच्छा लगता है, ठीक है। तो डिस्चार्ज भी मैं जान गया हूँ, according to Darcy's law discharge कितना होना चाहिए, के आई ए होना चाहिए, ठीक है। क्लियर रहेगी बात दीपिका खरे जी? बिल्कुल, सेंटीमीटर पर सेकेंड। आसिफ जी वेलकम है आपका भी। चलिए तो शुरू आगे बढ़ते हैं। और सभी लोग ये बात तो अच्छे से ही जानते हैं कि ये जो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट है इसकी वैल्यू भी हमने देखी थी, head loss per unit length, कि कितना हेड लॉस हुआ पर यूनिट लेंथ उस सॉइल मास के अंदर। अब इसको थोड़ा सा और समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा डीप में जाने की कोशिश करते हैं। मैं मान लेता हूं कि ये एक सॉइल मास है, ठीक है, और ये क्या है, एक सॉइल मास है जिसमें मैंने कुछ यहाँ से फ्लो कराया और यहाँ पे पीजोमीटर लगा दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, हेड मिल जाएगा। इस बारे में हमने कल भी बात की थी। मैं मान लेता हूँ वो यहाँ पे हेड जो मिला वो कुछ एच वन मिला, कितना मिला, एच वन। और जब यहाँ से फ्लो पास होके आया, कुछ एल लेंथ क्रॉस करके आया, तो यहाँ पे जो हेड मिला वो कुछ मैं मान लेता हूँ एच टू मिलता है। क्लियर रही बात? अगर ऐसा होता है तो मैं हाइड्रोलिक ग्रेडियंट क्या कह सकता हूँ, head loss per unit length, मतलब H one minus H two by L. एक बात तो ये समझ में आती है कि आई की वैल्यू यहाँ पे क्या होगी। चलिए अब थोड़ा सा और समझने की कोशिश करते हैं। मैं मान लेता हूँ ये क्या है, एक हॉलो पाइप है। ये जो मार्कर है इसको आप क्या मान लीजिए, एक हॉलो पाइप मान लीजिए कि अंदर से क्या है, ये खोखला है। अगर खोखला है तो मैं यहां से पानी फ्लो कराऊंगा और दूसरी तरफ से निकलेगा, बीच में क्या कोई बैरियर होगा? नहीं होगा, क्योंकि अंदर से क्या है, हॉलो है। लेकिन अगर मैं सॉइल मास को कंसिडर कर रहा हूं तो इस सॉइल मास के अंदर क्या है, सॉइल के पार्टिकल्स भरे हुए हैं, ठीक है। इसी पाइप के अंदर मैंने मान लिया कि क्या है, मिट्टी भरी है, मिट्टी भरी है मतलब सॉइल के पार्टिकल्स भरे हुए हैं। और पानी अब कहाँ से फ्लो करके आएगा, इस सॉइल के पार्टिकल्स के बीच में जो वॉइड भरा है, जो वॉइड है, इस वॉइड में से पास होके आएगा। मतलब जो वेलोसिटी आपने यहाँ पे निकाली है, ये जो वेलोसिटी आपको मिली है, ये कैसी है, एक एवरेज वेलोसिटी है। क्यों? क्योंकि ये तो ये कंसिडर कर रहा है कि पानी क्या होगा, डायरेक्टली निकल के आ जाएगा। लेकिन हम ये जानते हैं कि पानी कहाँ से निकल के आएगा, पानी तो वॉइड्स में से निकल के आएगा। वहां पे एरिया जो प्रेजेंट होगा वो क्या होगा, कंपैरेटिवली कम होगा। कंपैरेटिवली कम होगा तो मतलब अगर एरिया कम हुआ तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी। सही बात है, देखते हैं भाई, तो समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये जो वेलोसिटी मैंने निकाली है, ये जो वेलोसिटी मैंने निकाली है ये कैसी है, एपेरेंट वेलोसिटी है, या फिर मैं इसे एवरेज वेलोसिटी भी बोल सकता हूं। लेकिन अगर मैं ये देख रहा हूं सॉइल के अंदर तो सीप करके पानी निकल रहा है, तो मुझे तो कौन सी चाहिए, सीपेज वेलोसिटी चाहिए। कौन सी, सीपेज वेलोसिटी, या फिर मैं उसे ट्रू वेलोसिटी भी कह सकता हूं। तो क्या कोई एक ऐसा तरीका है जिसकी मदद से मैं ये बता सकता हूं कि अगर सॉइल की एवरेज वेलोसिटी v है तो सीपेज वेलोसिटी कितनी होगी? तो my dear friends, एक एक्सप्रेशन मैं आपको और भी आज प्रोवाइड कर रहा हूं जिसको आपको याद रखना है। सॉइल के अंदर ये अक्सर पूछ लिया जाता है कि भाई सीपेज वेलोसिटी जो होती है वो एवरेज वेलोसिटी अपॉन पोरोसिटी होती है, जो कि हम एन से डिनोट करते हैं। तो मतलब seepage velocity is average velocity by porosity. और दूसरी बात आप हमेशा याद रखेंगे कि seepage velocity is always greater than average velocity. क्यों? क्योंकि आप जानते हैं सॉइल मास के अंदर जो एरिया अवेलेबल होगा कम होगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, वेलोसिटी कुछ इंक्रीज कर जाएगी। इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं, एक पाइप ले लीजिए, उस पाइप से पानी क्या करिए, फ्लो कराइए। लेकिन जब आपको क्या होना होता है, पेड़ में पानी डालना होता है, आप कहते हैं कि थोड़ा थोड़ा दूर तक जाए, तो आप उस पाइप को आगे से दबा देते हैं। जैसे ही आप दबाते हैं आगे का क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और वेलोसिटी ऑफ द फ्लो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। उसी तरह मैं ये भी कह सकता हूं कि सॉइल के अंदर जैसे ही वॉइड का क्या होगा, जगह कम होगी, सीपेज वेलोसिटी बढ़ जाएगी। मतलब एवरेज वेलोसिटी से हमेशा सीपेज वेलोसिटी क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए। बात समझ में आई है तो थम्स अप करके मुझे ज़रूर बताएं ताकि मैं टॉपिक में आगे बढ़ सकूं। Comedy trick, okay, seepage velocity, चलिए एरिया कम वेलोसिटी ज़्यादा, बिल्कुल दीपिका खरे जी, जसपाल सिंह भी जी, जी भी आज दिख रहे हैं। जसपाल सिंह जी आप कभी कभी गायब हो जाते हैं, लेकिन रेगुलर रहेंगे तो थोड़ा सा दिखाई देता है कंसिस्टेंसी। जब तक आपकी आप कंसिस्टेंसी नहीं लेके आएंगे, जब तक रेगुलरिटी नहीं लेके आएंगे, एग्जाम के अंदर कंपटीशन बहुत टफ है, उसको अगर आप क्या करना चाहते हैं, क्रॉस करना चाहते हैं, उस कंपटीशन में आगे निकलना चाहते हैं, तो कंसिस्टेंसी एक बहुत बड़ा फैक्टर है आपकी लाइफ के अंदर जो आपको मेंटेन करना होगा। चलिए लभी लगभग सभी लोगों को समझ में आ रही है बात, चलिए आगे बढ़ सकते हैं।
सर लैमिनार फ्लो, ठीक है, लैमिनार फ्लो पूछना चाह रहे हैं, ठीक है। लैमिनार फ्लो क्या है और ये आपके टर्बुलेंट फ्लो क्या है, इन सब चीज़ों की बारे एक अलग से वीडियो में बना दूंगा, वरना Shivam sir full fluid mechanics पढ़ा रहे हैं उसमें वो उनसे मैं बोल दूंगा, अलग से आपको बता देंगे। क्लियर है की बात? अब एक बार के लिए आप ये समझ सकते हैं कि लैमिनार फ्लो कैसा है, जिसमें फ्लो में बहुत ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता। बस सिंपल भाषा में अभी मैं इतना ही कहूँगा। तो जब भी, भी परमेबिलिटी की बात हो तो परमेबिलिटी की जैसे ही बात होगी आपके दिमाग में एक बात स्ट्राइक कर जाएगी तुरंत, क्या है? डार्सीज लॉ। और डार्सीज लॉ जिसको पता है वो फटाफट फटाफट बनाता चला जाएगा। चलिए अब ये परमेबिलिटी मैं कैसे निकालूंगा, ये भी सवाल बनता है। तो मैं मेथड्स टू फाइंड परमेबिलिटी की बात कर रहा हूं, मेथड्स टू फाइंड परमिएबिलिटी, ठीक है। परमेबिलिटी निकाली कैसे जाए? देखिए एक तो कुछ डायरेक्ट मेथड है जिसको मैं लेबोरेटरी मेथड भी कह देता हूं, लैब मेथड कह देता हूं, ठीक है। इसमें पहला मेथड जो है मेरे पास वो कुछ है कांस्टेंट हेड मेथड। क्या नाम है इसका? Constant head method. सबसे पहली बात तो मैं इस मेथड के बारे में आपको बता देता हूं कि ये मेथड सिर्फ कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कांस्टेंट हेड मेथड किस टाइप के सॉइल के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो कोर्स ग्रेन्ड सॉइल। क्लियर रहेगी बात? तो कोर्स ग्रेन्ड सॉइल, एक बात हमेशा याद रखी जाए। अब करना क्या है बेसिकली ये भी समझने की कोशिश करते हैं। मैंने फिर से एक क्या ले लिया, सॉइल का सैंपल ले लिया। इस सॉइल के सैंपल में मैंने कुछ फ्लो कराया और यहाँ पे पीजोमीटर लगा रहा हूं, कुछ हेड मेरे को क्या मिल गया, H head, H one head मिल गया, और यहां से कुछ ना कुछ फ्लो होके आएगा। मैं मान लेता हूं एल लेंथ थी, मैं मान लेता हूं कि भाई यहाँ पे जो हेड मिला मुझे कुछ एच टू मिला। क्लियर रही बात? अब मैं क्या कर रहा हूं, जब मैं इसमें पानी क्या करा रहा था, फ्लो करा रहा था, तो भाई एक अमाउंट ऑफ वाटर मैंने यहां से डाला और फ्लो करा के यहाँ पे निकाल लिया, डिस्चार्ज हो रहा होगा। मैं जो भी पानी यहाँ पे आ रहा है वो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इकट्ठा कर रहा हूँ एक बीकर के अंदर, ठीक है। और इकट्ठा करने के साथ साथ क्या टाइम में ये हो रहा है ये भी नोट कर रहा हूँ, ठीक है। कितना पानी यहाँ पे इकट्ठा हो रहा है ये भी नोट कर रहा हूँ, कितने टाइम में हो रहा है ये भी नोट कर रहा हूँ। क्लियर रहेगी बात? अब सॉइल के अंदर भाई मुझे ये जानता हूं, मैं डार्सी के अकॉर्डिंग तो ये जानता हूं कि भाई जो डिस्चार्ज यहाँ पे हुआ होगा, क्योंकि भाई कुछ ना कुछ पानी मैं यहाँ से भेजूंगा तो कुछ जो डिस्चार्ज यहाँ से भेजूंगा वो यहाँ से निकलेगा, तो डिस्चार्ज कितना है, के आई ए है, ये तो डार्सी कहता है। लेकिन एक्चुअली में डिस्चार्ज तो क्या होता है, वॉल्यूम पर यूनिट टाइम। क्या होता है, वॉल्यूम पर यूनिट टाइम। कितना वॉल्यूम पानी पर यूनिट टाइम क्या हो गया, वहां से निकल गया। ये मैंने यहाँ पे इकट्ठा कर लिया, कुछ वी वॉल्यूम पानी यहाँ पे क्या हो गया था, इकट्ठा हो गया था कुछ टी टाइम में। क्लियर रही बात? ये मुझे यहां से मिल गया। तो ये भी डिस्चार्ज है, ये भी डिस्चार्ज है, मतलब दोनों बराबर होने चाहिए, कर देते हैं बराबर। तो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा कि K I A equals to V by T, और मैं आई की वैल्यू जानता हूं, head loss per unit length होता है, मैंने लिख दिया। मुझे क्या निकालना था, परमेबिलिटी निकालनी थी, तो परमेबिलिटी को के को लिख सकता हूं V into L upon head loss area into time, और ये मेरे पास फॉर्मूला आ जाता है एक, जो कि मैं क्या कह देता हूं, permeability is nothing but V L by K, sorry V L by H L into A T. Clear रहेगी बात? विष्णु कुमार जी मुझे लगता है कि आज नए आए हैं, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए, टॉपिक देख के तो आपको पहचान में आ जाना चाहिए, ठीक है। ये हमारा क्या है, कांस्टेंट हेड मेथड है, जो कि सिर्फ किसके लिए होता है, कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए। सवाल ये भी हो सकता है कि मैं इसे फाइन ग्रेन सॉइल के लिए इस्तेमाल क्यों नहीं करता हूं। तो my dear friends, fine grain soil के लिए इसे इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है क्योंकि अगर मैं फाइन ग्रेन सॉइल के अंदर यही फ्लो कराता हूं और यहाँ पे पानी इकट्ठा करने की कोशिश करता हूं, जो कि मैं बीकर में यहाँ कर रहा था, तो यही, क्योंकि मैं जानता हूं परमेबिलिटी फाइन ग्रेन सॉइल की बहुत कम होती है, किसके कंपैरिजन में, कोर्स ग्रेन सॉइल के कंपैरिजन में। तो टाइम मुझे इसी टेस्ट को परफॉर्म करने में क्या लगेगा, बहुत ज़्यादा लगेगा फाइन ग्रेन सॉइल में, और इतना टाइम मेरे पास नहीं है, इसीलिए मैं सिर्फ इस मेथड का इस्तेमाल कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए करता हूँ। और कोर्स ग्रेन सॉइल कौन कौन सा है ये आप जानते हैं, चाहे वो क्या है, ग्रेवल है, चाहे वो क्या है, सैंड है, ठीक है। मतलब मैं ग्रेवल या फिर सैंड के लिए ही इस मेथड का इस्तेमाल करूंगा। क्लियर रही बात? चलिए, इंजीनियर अड्डा जी का इनडायरेक्ट भी बताइए, इनडायरेक्ट भी बता देंगे। चलिए, सिविल इंजीनियरिंग जी भी पूछ रहे थे कि क्या है, सभी लोगों को जवाब मिल चुका होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक दूसरा मेथड भी है भाई, कोर्स ग्रेन का तो मैंने कर लिया, तो मैं ऐसा करता हूं एक मेथड फाइन ग्रेन के लिए भी बात कर लेता हूं। तो फाइन ग्रेन सॉइल के लिए भी, भी आ जाते हैं। अगर मैं फाइन ग्रेन सॉइल की बात करूं, दूसरा मेथड है मेरे पास वेरिएबल हेड। उसमें क्या था, हेड में मेंटेन कर रहा था, यहाँ पे वेरिएबल है, वेरिएबल हेड मेथड। इसको फॉलिंग हेड मेथड भी कह देते हैं। क्यों कहते हैं अभी पता चल जाएगा।
ठीक है, तो वेरिएबल हेड मेथड या फिर फॉलिंग हेड मेथड। अब ये वेरिएबल हेड मेथड क्या है, मैंने क्या किया, एक सॉइल का सैंपल फिर से ले लिया, क्योंकि मुझे क्या निकालनी थी, परमेबिलिटी निकालनी थी, जिसका cross sectional area capital A था। मैंने उसके ऊपर क्या लगा दी, एक ट्यूब लगा दी, ठीक है, एक पाइप लगा दिया जिसका cross sectional area small A था। क्लियर रही बात। जब मैंने इसके अंदर क्या करा, पानी भर दिया ये, और मैं मान लेता हूं इसमें जो हेड था वो कुछ स्मॉल एच था, ठीक है, किसी टी टाइम पे। क्लियर रही बात। अब क्या होगा, जैसे ही आप इसमें पानी डालेंगे इसमें क्या करने लग जाएगा, अंदर जाने लग जाएगा, सॉइल के अंदर अंदर जाएगा। तो मैंने मान लिया कुछ टाइम में मैंने देखा पहले कुछ हेड एच वन था किसी टाइम टी वन पे, अब कुछ एच टू हेड हो गया है किसी टाइम टी टू पे, मैं ये देख सकता हूं। और आप देख रहे हैं हेड क्या कर रहा है, फॉल कर रहा है, इसलिए मैंने नाम क्या रख दिया, फॉलिंग हेड या फिर वेरिएबल हेड रख दिया। तो अगर मुझे इस केस में परमेबिलिटी निकालनी है तो एक सिंपल सा फॉर्मूला मैं आपको प्रोवाइड करता हूं परमेबिलिटी निकालने का, 2.303 small a by capital A कुछ था, हाँ ठीक है, ये मैं मान लेता हूं एल लेंथ ये कुछ इसने क्रॉस करी है, ठीक है, तो एल बाय टी, और ये टी क्या है भाई, जो भी टाइम डिफरेंस होगा यहाँ पे T one minus T two, सही बात है, log H one by H two, जो भी हेड में आपको डिफरेंस देखने को मिला होगा, पहले कुछ एच वन था उसके बाद कुछ एच टू था। क्लियर रही बात। तो परमेबिलिटी निकालने का एक सिंपल सा फॉर्मूला आप जानते हैं, जब आपको किस में निकालना हो, फाइन ग्रेन्ड सॉइल में निकालना हो, ठीक है, तो ये जो मैं टेस्ट इस्तेमाल कर रहा हूँ ये फाइन ग्रेन्ड सॉइल के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है, क्लियर रही बात। Fine grained soil permeability is less due to cohesion with the particles. Ricky Sharma ji बिल्कुल ठीक है, और भी कुछ वजहें हैं उनकी भी धीरे धीरे बात करेंगे, जैसे जैसे आगे बढ़ते रहेंगे रिकी जी आपको बातें पता चलती रहेंगी, ठीक है। तो ये दो मेथड हैं जो आपको अक्सर याद रखने हैं कि falling head method fine grain soil के लिए इस्तेमाल किया जाता है और कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए मैं कांस्टेंट हेड मेथड का इस्तेमाल करता हूं। ये कुछ एक डायरेक्ट तरीके हैं, लेकिन एक इनडायरेक्ट तरीके भी हैं कुछ, और वो इनडायरेक्ट तरीके क्या हैं वो भी बात कर लेते हैं। ये कुछ इक्वेशंस हैं हमारे पास, उन इक्वेशंस को आपको याद रखना है, वो आपको जैसे जैसे याद रहेंगी आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली आंसर निकाल सकते हैं उन इक्वेशंस की मदद से, ठीक है। इनडायरेक्ट मेथड, इनडायरेक्ट मेथड्स की सबसे पहले बात करें तो एक मेथड है हमारे पास कॉजनी कार्मन इक्वेशन, ठीक है। कॉजनी कार्मन ने हमें एक इक्वेशन प्रोवाइड करी है, कहता है कि आप ये इक्वेशन ले लीजिए और इस इक्वेशन में आप वैल्यूज को पुट अप करिए और आप directly permeability of the soil निकाल सकते हैं, आपको कोई टेस्ट परफॉर्म करने की जरूरत बहुत ज़्यादा नहीं है। तो अगर मैं कॉजनी कार्मन इक्वेशन के बिहाफ पे बात करूं तो ये होती है K equals to one upon K K. K K यहाँ पे क्या है, कॉजनी कार्मन का कांस्टेंट है, ठीक है। K K gamma W by mu E cube by one plus E D square, ठीक है। गामा डब्ल्यू सभी लोग जानते हैं क्या है, म्यू क्या है, viscosity, dynamic viscosity of the fluid, ठीक है। यहाँ पे वो फ्लूइड क्या है, वाटर है, ठीक है। ई तो आप सभी लोग जानते हैं वॉइड रेशियो, और डी क्या है, size of the particle of that particular soil. अगर आपको साइज ऑफ द पार्टिकल पता है, आप डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं उस सॉइल की परमेबिलिटी क्या होगी, ठीक है। इसका बहुत ज़्यादा यूज नहीं है, लेकिन एग्जाम के अंदर आपसे क्या हो सकता है, डायरेक्टली ये इक्वेशन छाप के दे दे और कहेगा पहचान के बता दीजिए कॉजनी कार्मन की इक्वेशन कौन सी है, सही वाली तो आप बता सकते हैं, बहुत ज़्यादा इस पर कोई न्यूमेरिकल नहीं पूछे जाने वाला आपसे, ठीक। दूसरी है मेरे पास एलन हेजन इक्वेशन। एलन हेजन की इक्वेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये आपको हमेशा याद रखनी है, क्लियर रहेगी बात। तो एलन हेजन ने भी आपको इक्वेशन प्रोवाइड की है जो कि कहती है सी डी टेन का स्क्वायर, और यहाँ पे सी की जो इन्होंने वैल्यू प्रोवाइड की हुई है ऑलरेडी हंड्रेड प्रोवाइड की है, सी क्या है, कांस्टेंट है, तो सी डी टेन का स्क्वायर। तो बहुत सिंपल सी इक्वेशन है, आपको हमेशा याद रहनी चाहिए एलन हेजन की इक्वेशन। डी टेन क्या है, effective size of the particle है, बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है effective size of the particle कौन सा होता है, D ten, D thirty, D sixty, कुछ भी आपको ऑप्शन बना के देगा, हमेशा याद रखेंगे effective size of the particle is D ten. Clear रहेगी बात। थर्ड एक इक्वेशन और भी बचती है मेरे पास, उसकी भी बात कर लेते हैं, और वो है कंसोलिडेशन इक्वेशन। कंसोलिडेशन इक्वेशन, ठीक है, जिसको मैं लिख देता हूँ K equal to C V M V gamma W, ठीक है, C V M V and gamma W. Gamma W आप सभी लोग जानते हैं, unit weight of the water, ठीक है। सी वी यहाँ पे क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन, क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन। ये क्या होता है, कहाँ से आया, जब कंसोलिडेशन टॉपिक जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है उसमें बात करेंगे तो वहां पे आपको सभी लोगों को समझ में आ जाएगा कि सीवी क्या है। एमवी की बात करें तो यह कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम कंप्रेसिबिलिटी, क्या है, वॉल्यूम कंप्रेसिबिलिटी, ठीक है। तो सीवी और एमवी ये दोनों के दोनों पैरामीटर्स जो हैं कंसोलिडेशन ऑफ द सॉइल में आएंगे और वहां पे आपको इन सारे टॉपिक्स की क्लियरेंस भी मिल जाएगी। तो अभी के लिए आप याद रखेंगे कि permeability of the soil according to क्या है आपकी कंसोलिडेशन क्या है, CV MV into gamma W. Clear रहेगी बात? अब तक इतना सिलेबस हुआ है उसके क्वेश्चन गुप्ता गुप्ता में सिर्फ लाए जाएं सर। बिल्कुल सारे क्वेश्चंस लाए जाएंगे। अमन गोयल जी क्या कह रहे हैं, C V M V gamma W, चलिए ठीक है। इसके अलावा धर्मेंद्र जी, मीना जी का भी आ चुका है, चलिए ठीक है। एक इक्वेशन मैं आपको और भी दे देता हूँ, उसको भी थोड़ा सा याद रखें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन कभी ऐसा हो सकता है काम आ जाए। तरजागीज इक्वेशन, क्योंकि Terzaghi father of soil mechanics, इनकी दी हुई इक्वेशन है तो थोड़ा सा मायने रखती है कि K equals to 200 E square D E का स्क्वायर, ठीक है। ई आप फिर से जानते हैं क्या है, वॉइड रेशियो, और डी ई क्या है, effective size of the particle. Clear है ये बात? तो इफेक्टिव साइज आप जानते हैं क्या होता है, एल एन इक्वेशन के हिसाब से डी टेन होता है, लेकिन आपको effective size of the particle इस केस में निकालना पड़ेगा। क्लियर है ये बात? तो आपको वैसे भी क्वेश्चन में जब ऑब्जेक्टिव में अगर पूछा जाएगा तो आपको वहां पे क्या होगा, effective size of the particle given होगा, और तरजागी इसके हिसाब से पूछा गया तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, 200 ई का स्क्वायर इंटू डी ई का स्क्वायर कर देना है, आंसर 2 मिनट में निकल के आपके हाथों में होगा। चलिए अमन गोयल जी अच्छा कर रहे हैं आप। आसिफ नवाज जी ssc je का भी सर, आसिफ नवाज जी ssc je और rrb je के सिलेबस में बहुत ज़्यादा कोई अंतर नहीं है, एक दो टॉपिक्स का डिफरेंस है। तो आप सिलेबस को दोनों को एक बार पढ़ लें दोनों के सिलेबस में, और आपको ये देखने को मिलेगा कि सॉइल के सिलेबस में कोई डिफरेंस नहीं है। जो मैं आपको यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, अगर आरआरबी के लिए पढ़ा रहा हूँ तो मतलब एसएससी के लिए ऑलरेडी पढ़ा रहा हूँ, सही है, तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट फैक्टर्स की भी बात कर लेते हैं। ये तो तरीके थे परमेबिलिटी निकालने के, लेकिन परमेबिलिटी किन फैक्टर्स की वजह से इफेक्ट हो सकती है इसकी भी बात की जा सकती है, और इसी की आगे हम बात करने वाले हैं। फैक्टर्स अफेक्टिंग परमिएबिलिटी। चलिए सभी अंशुल पाल जी भी आ चुके हैं। चलिए अंशुल पाल जी, क्या बात, आजकल आप, मुझे लगता है कल शायद आप नहीं आए थे। धर्मेंद्र जी आप रेगुलर आ रहे हैं, इंजीनियर अड्डा जी आ रहे हैं, अमन गोयल जी भी रेगुलर हैं, अमन गोयल जी आपके बाकी के साथी मुझे नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो सक्सेस के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनसे भी कहिए कि वो चार बजे जब लेक्चर होता है तो उनका रिवीजन भी हो जाएगा, तो उनको बोलिए कि सभी लोग प्रेजेंट रहें चार बजे, ताकि रिवीजन भी साथ साथ चलते रहना चाहिए। ये मैं आपको क्लासेस में बहुत बार बता भी चुका हूँ और मैं चाहता हूँ कि सभी लोग यहाँ पे इम्प्लीमेंट करें। चलिए चलिए अंशुल पाल जी ठीक है, बात कर लेते हैं। सबसे पहले पार्टिकल साइज, पार्टिकल साइज। अब देखिए पार्टिकल साइज पे तो डिपेंड करता ही है। मैं जानता हूं एक कोर्स ग्रेन सॉइल है और एक फाइन ग्रेन सॉइल है, तो मैं आपको बता दूं कोर्स ग्रेन सॉइल की परमेबिलिटी फाइन ग्रेन सॉइल से क्या होती है, ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि आपने देखा है कोर्स ग्रेन सॉइल के अंदर साइज ऑफ वॉइड क्या होता है, बड़ा होता है, काफ़ी बड़ा है साइज ऑफ वॉइड। लेकिन फाइन ग्रेन सॉइल के अंदर अगर आप देखें तो साइज ऑफ वॉइड क्या है, बहुत ज़्यादा छोटा है। क्लियर रहेगी बात? तो कोर्स ग्रेन सॉइल की हमेशा फाइन ग्रेन सॉइल से परमेबिलिटी क्या रही है, ज़्यादा रही है। मतलब मैं ऐसा कह सकता हूं कि permeability K is directly proportional to D, size of the particle. जितना ज़्यादा साइज होगा उतनी ज़्यादा परमेबिलिटी होगी। क्लियर रही बात? दूसरे फैक्टर की बात करूंगा तो दूसरा फैक्टर है specific surface area. Specific surface area, आप ये बात अच्छे से जानते हैं कि स्पेसिफिक सरफेस एरिया जितना बड़ा साइज ऑफ द पार्टिकल होगा उतना कम होता है उसका specific surface area. Specific surface area है क्या, बहुत लोगों को यही नहीं पता है भाई, कल भी बताया था आज भी बता रहा हूँ। स्पेसिफिक मतलब वॉल्यूम, मतलब surface area per unit volume. अगर आपको आपने दूसरा या तीसरा लेक्चर मेरा देखा हो तो मैंने उसमें coarse grain soil and fine grain soil में स्पेसिफिक सरफेस एरिया किसका ज़्यादा होगा ये बताया है, किसमें साइज ऑफ वॉइड ज़्यादा होगा ये भी बताया है, किसमें टोटल वॉल्यूम ऑफ वॉइड ज़्यादा होगा ये भी बताया है, और किसमें नंबर ऑफ वॉइड ज़्यादा होंगे ये भी बताया है। तो उसको ज़रूर विजिट करें। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली लिंक कर सकते हैं कि specific surface area inversely proportional होगा किसके, साइज ऑफ द पार्टिकल के। और हम ये बात जानते हैं अगर जितना ज़्यादा साइज ऑफ द पार्टिकल होगा उतनी ज़्यादा परमेबिलिटी होगी, लेकिन जितना ज़्यादा साइज ऑफ द पार्टिकल होगा उतनी कम स्पेसिफिक सरफेस एरिया होगी। मतलब मैं ऐसा कह सकता हूँ कि स्पेसिफिक सरफेस एरिया भी क्या होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा परमेबिलिटी के। मतलब अगर मैं उल्ट इसको चलो सीधी तरीके से कह देता हूँ कि परमेबिलिटी इज ये कि जितना ज़्यादा स्पेसिफिक सरफेस एरिया होगा, ठीक है, उतनी कम परमेबिलिटी होगी। क्लियर रही बात, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। नेक्स्ट आ जाते हैं, चलिए धर्मेंद्र मीना जी का भी रिप्लाई आ रहा है, कोई यहाँ पे कुछ कह रहा है। अंशुल भाई आप एक बार सक्सेस में शुभम सर के साथ इंट्रोड्यूस कराया था क्या? चलिए कुछ कह रहे हैं जसपाल सिंह जी।
थर्ड फैक्टर पे आ जाते हैं। थर्ड फैक्टर है वॉइड रेशियो। वॉइड रेशियो अभी आपने थोड़ी देर पहले कॉजनी कार्मन इक्वेशन देखी है, जो कि क्या थी, K equals to one by K K gamma W by mu E cube by one plus E D square. ये देखिए, अगर इस पूरे टर्म को निकाल लूँ तो आपको देखने को मिल रहा होगा कि क्या है, के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वॉइड रेशियो के। क्लियर रही बात? तो जितना ज़्यादा वॉइड रेशियो होगा उतना ज़्यादा परमेबिलिटी ऑफ द सॉइल होगी। क्लियर रही बात? वॉइड रेशियो के बाद आ जाते हैं नेक्स्ट फैक्टर पे, टेम्परेचर पे आ जाते हैं। टेम्परेचर भाई ऐसा भी हो सकता है फ्लूइड जो है जो पास होने वाला है उसका टेम्परेचर क्या हो, ज़्यादा हो। अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो भी परमेबिलिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी। जितना ज़्यादा टेम्परेचर उतनी ज़्यादा परमेबिलिटी मुझे देखने को मिलती है। ऐसा क्यों, देख लेते हैं भाई। एक चीज़ और भी नोटिस की जा सकती है और वो क्या है, विस्कोसिटी। विस्कोसिटी को अगर मैं देखूं तो भाई मैं ये जानता हूं कि जैसे जैसे मैं टेम्परेचर बढ़ाता हूं विस्कोसिटी ऑफ द फ्लूइड क्या होती जाती है, कम होती जाती है। ये मैं फ्लूइड मैकेनिक्स में देख चुका हूं, सही बात है। और जितना आसानी से विस्कोसिटी क्या हुई, कम हुई, मतलब ये क्या, अब वो आसानी से बह सकता है, फ्लो हो सकता है, आसानी से फ्लो हो सकता है, मतलब सॉइल में आसानी से, उतनी आसानी से क्या कर जाएगा, सीप कर जाएगा, परमिट कर जाएगा, परमेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी। मतलब परमेबिलिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, डायनामिक विस्कोसिटी के। तो अगर परमेबिलिटी भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल और टेम्परेचर भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो मतलब क्या होना चाहिए, परमेबिलिटी टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होना चाहिए, और वो है। क्लियर रही बात? फ्लॉक्यूलेटेड एंड डिस्पर्स स्ट्रक्चर। अच्छा, अतुल जी पूछ रहे हैं फ्लॉक्यूलेटेड एंड डिस्पर्स स्ट्रक्चर के केस में, तो मैं आपको बता देता हूं कि परमेबिलिटी फ्लॉक्यूलेटेड स्ट्रक्चर में ज्यादा होती है डिस्पर्स स्ट्रक्चर से, ये भी ध्यान रखेंगे। दूसरा एक और भी बता देता हूं, जब पूछा ही है आपने, लूज सैंड के केस में परमेबिलिटी ज्यादा होगी डेंस सैंड से, क्योंकि भाई हमें पता है डेंस कंडीशन में क्या होगा, उसके अंदर वॉइड कम होंगे, वॉइड रेशियो कम होगा, तो भैया वॉइड रेशियो कम होगा तो परमेबिलिटी भी कम होगी, और ये यहाँ पे हम देख भी पा रहे हैं। क्लियर रही बात? चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं डिग्री ऑफ सैचुरेशन पे। डिग्री ऑफ सैचुरेशन पे भी बात कर लेते हैं।
एस से डिनोट करते थे। अब डिग्री ऑफ सैचुरेशन की बात करिए, देखिए डिग्री ऑफ सैचुरेशन के भी क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। क्यों? क्योंकि एक सॉइल है, उसके अंदर पानी पूरी तरह से क्या है, भरा हुआ है। अगर पानी पूरी तरह से भरा हुआ है तो उसके अंदर एयर नहीं होगी, और एयर नहीं होगी तो वो क्या नहीं करेगी, पानी को रेजिस्टेंस ही नहीं प्रोवाइड कर पाएगी, क्योंकि है ही नहीं। अगर पानी के सॉइल के अंदर क्या होती, एयर प्रेजेंट होती, तो जो पानी बाहर से आ रहा है उसको एक रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती, जिसकी वजह से परमेबिलिटी ऑफ द सॉइल पे इफेक्ट पड़ता और वो क्या हो जाती, कम हो जाती। लेकिन अगर सैचुरेटेड सॉइल मास है, मतलब जितना ज़्यादा सैचुरेटेड होगा, जितना ज़्यादा डिग्री ऑफ सैचुरेशन होगा सॉइल का, उतनी ज़्यादा परमेबिलिटी ऑफ द सॉइल होगी। क्लियर रहेगी बात। नेक्स्ट बात कर लेते हैं फॉरेन इंप्योरिटीज की भी। अगर फॉरेन इंप्योरिटीज की, जैसे फॉरेन इंप्योरिटी मान लेते हैं कोई पॉलिथीन आ गई, कोई रैपर आ गया, ठीक है, तो ये क्या फॉरेन इंप्योरिटीज हैं, ठीक है। अगर मान लेते हैं यही वो सॉइल मास था, इसके अंदर अब यहाँ पे कहीं पॉलिथीन पड़ी हुई है, ये अगर पॉलिथीन पड़ी है, पानी फ्लो होके आएगा, क्या ये पॉलिथीन आसानी से फ्लो होने देगी उस पानी को? नहीं होने देगी, एक रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगी। तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि परमेबिलिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है फॉरेन इंप्योरिटीज से। क्लियर रही बात। एक तरीके से और भी देखा जा सकता है एड्सॉर्ब्ड वाटर, ठीक है, एड्सॉर्ब्ड वाटर के टर्म्स में भी देख लेता हूं। एब्जॉर्ब्ड में और एड्सॉर्ब, एड्सॉर्ब्ड में मैंने अंतर बताया था। एड्सॉर्ब्ड क्या होता है, सरफेस के ऊपर जो पानी रुका है, जो सॉइल के अंदर चला गया है वो क्या है, एब्जॉर्ब्ड वाटर है। तो एड्सॉर्ब्ड वाटर के भी परमेबिलिटी क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। क्यों? क्योंकि जो वाटर सरफेस पर रुका हुआ है, अगर बाहर से एक पानी आएगा तो क्या करेगा, उस पानी को अंदर ले जाने की कोशिश करेगा जो सरफेस पे ऑलरेडी रुका हुआ है। मतलब एड्सॉर्ब्ड वाटर क्या करेगा, एक रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा उस पानी को अंदर फ्लो होने से। मतलब ये है कि वो एक रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है तो परमेबिलिटी को क्या कर रहा है, कम कर रहा है। तो जितना ज़्यादा एड्सॉर्ब्ड वाटर उतनी कम परमेबिलिटी। क्लियर रही बात, कम होगी, permeability is increase with degree of saturation. बिल्कुल अतुल जी, आपका कथन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आ जाते हैं, अब देखिए सॉइल क्या हो सकता है, स्ट्रेटिफाइड भी हो सकता है। ये स्ट्रेटिफाइड क्या शब्द इस्तेमाल कर लिया भाई, बात करते हैं, इसकी भी बात कर ली जाएगी।
स्ट्रेटिफाइड और नॉन स्ट्रेटिफाइड सॉइल होते हैं, इसकी भी बात कर लेते हैं। स्ट्रेटिफाइड, मैं मान लेता हूं कि भाई ये ज़मीन थी और ज़मीन पे मैं 10 मीटर की डेप्थ तक गया, मुझे एक ही टाइप का सॉइल मिला। कैसा मिला? एक ही टाइप का। ये नॉन स्ट्रेटिफाइड सॉइल है, मतलब एक जैसा। लेकिन एक बार मैंने ऐसा हुआ, मैं खुदाई करनी शुरू करी ज़मीन के लेवल से, 2 मीटर के लेवल पे गया तो एक टाइप का सॉइल मिला, सॉइल 1। अगले 5 मीटर पे गया तो कोई दूसरा टाइप का सॉइल मिल गया, सॉइल 2। अगले पे गया तो देखा भाई सॉइल 3, अलग अलग टाइप का सॉइल मिल रहा है। तो ये कैसा है? स्ट्रेटिफाइड है, अलग अलग टाइप का सॉइल। अब ऐसा हुआ कि मैंने जब नोटिस करना शुरू करा, मैंने क्या करा, नोटिस करना शुरू करा, तो मुझे ये पता चला कि फ्लो तो इस सॉइल के अंदर कैसे हो सकता है, कुछ इस तरह भी हो सकता है और कुछ इस तरह भी हो सकता है। तो मैं पहले कंसिडर करने की कोशिश करता हूं case A, when flow is parallel to bedding plane. ठीक है, पैरेलल टू बेडिंग प्लेन का मतलब जब फ्लो कैसा है, पैरेलल है, मतलब फ्लो कुछ इस तरह हो रहा है। सही बात है। अगर फ्लो कुछ इस तरह हो रहा है, बेडिंग प्लेन के पैरेलल हो रहा है, बेडिंग प्लेन भी कुछ इस तरह है और फ्लो भी कुछ इसी तरह हो रहा है, तो उस केस में भाई इसकी अपनी परमेबिलिटी होगी के वन, इसकी कुछ के टू होगी, इसकी कुछ के थ्री होगी, क्योंकि सॉइल भी अलग अलग टाइप के हैं। मुझे तो कैसी चाहिए, एवरेज परमेबिलिटी चाहिए। अगर मुझे एवरेज परमेबिलिटी चाहिए तो मैं average permeability in case of, मैं पैरेलल का साइन बना देता हूँ, पैरेलल सॉइल के केस में, चलिए पैरेलल का ऐसे बना लेते हैं, ये इक्वल टू हो जाएगा। पैरेलल के केस में कैसी होगी, होगी summation of K I Z I upon summation of Z I. Z क्या है, ये डेप्थ है, मैंने मान लिया इस सॉइल, सॉइल वन की डेप्थ थी जेड वन, दूसरे सॉइल की डेप्थ थी जेड टू, तीसरे की जेड थ्री, और ऐसा भी हो सकता है सो ऑन, चौथा, पांचवा, छठा, कितनी भी लेयर हमें मिल जाए, जितनी भी लेयर मिलेंगी मैं ऐसा कह सकता हूँ कि K one Z one plus K two Z two plus K three Z three so on upon Z one plus Z two plus Z three plus so on. ये क्या आ जाएगी मेरे पास, एवरेज परमेबिलिटी आ जाएगी इन केस ऑफ क्या होगा, अगर फ्लो क्या कैसा हो रहा है, parallel to the bedding plane हो रहा है। क्लियर रहेगी बात। डेप्थनेस का कुछ प्रोपोर्शन है क्या, डीपनेस बिल्कुल, Z one Z two Z three क्या है, ये इनकी डेप्थ ही है।
चलिए, अगर परपेंडिकुलर हुआ, when flow is perpendicular, perpendicular के केस में ही बात कर लेता हूं, परपेंडिकुलर, ठीक है। अगर परपेंडिकुलर हुआ तो उस केस में क्या होगा कि भाई इस बार फ्लो कुछ ऐसे ना हो के कुछ ऐसे हो रहा है, एंट्री एग्जिट। अगर ऐसे हो रहा है तो मैं क्या करूंगा, उस केस में भी परमेबिलिटी निकालना चाहूंगा, और उस केस में परमेबिलिटी क्या होगी, तो उस केस में परमेबिलिटी जो मेरी आ जाती है, हाँ सही है, summation of Z I upon summation of Z I by K I. मतलब इसको अगर मैं खोल के लिखूं तो कैसे लिख सकता हूं, देखते हैं, क्योंकि बहुत लोग इसको ओपन नहीं कर पाते हैं सही, इसलिए मैं ओपन करके दिखा रहा हूं। ठीक है, तीन लेयर है तो तीन लेयर के हिसाब से ही खोल देता हूं। Z one plus Z two plus Z three upon Z one upon K one plus Z two upon K two plus Z three upon K three. ये क्या है, जब फ्लो कैसा होगा, perpendicular to the bedding plane होगा। लेकिन सवाल ये भी बन सकता है कि अगर पैरेलल, मैं मान लेता हूं यही वो सॉइल है कि भाई अगर एक बार पैरेलल हो गया और एक बार परपेंडिकुलर हो गया, उस केस में एवरेज परमेबिलिटी किस केस में ज्यादा निकल के आएगी, पैरेलल के केस में कि परपेंडिकुलर के केस में? तो हमेशा याद रखेंगे कि permeability K average in parallel is always greater than K average in perpendicular. ठीक है, कि parallel to the bedding plane जब फ्लो होता है तब परमेबिलिटी क्या होती है, ज्यादा निकल के आती है, किससे, परपेंडिकुलर के केस से। क्लियर रहेगी बात? सभी लोगों को ये ध्यान रखना है। एग्जाम में आपसे डायरेक्टली पूछ सकता है कि भाई सॉइल आपको दे देगा, डेप्थ प्रोवाइड कर देगा, उसकी परमेबिलिटी प्रोवाइड कर देगा और आपसे एवरेज परमेबिलिटी पूछ लेगा और आपको डायरेक्टली आंसर करनी होगी, तो आप आंसर कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि पैरेलल हो रहा है कि परपेंडिकुलर फ्लो हो रहा है। क्लियर रही बात? बात समझ में आई है तो सभी लोग मुझे थम्स अप करके बताएं ताकि हम टॉपिक में आगे बढ़ सकें। पैरेलल ज़्यादा, बिल्कुल दीपिका खरे जी, पैरेलल ज़्यादा होगा।
पवन तोमर जी कह रहे हैं पैरेलल होगा। अतुल जी का भी थम्सअप आ चुका है। अमन गोयल जी ठीक है। दीपिका खरे जी का आ चुका है। रिक्की जी का आ चुका है। विजय गुप्ता जी आजकल नहीं आ पाते हैं, वो बाद में देखते हैं। धर्मेंद्र जी भी हैं। रितिका सिंह जी नहीं दिख रही हैं। अंशुल पाल जी का आ चुका है। इंजीनियर अड्डा जी का भी आ चुका है। अनिकेत पैरेलल ज़्यादा बिल्कुल। तो लगभग सभी लोगों को बात समझ में आ रही है। तो कोशिश करिए जो भी मैं यहाँ पे आपको पढ़ाता हूँ उसको अपने पास लिखिए भी, साथ के साथ आपको क्या करना है, रिवाइज भी करना है। ठीक है, आज जो पढ़ लिया वो तो पढ़ ही लिया, लेकिन जो अभी तक ऑलरेडी पढ़ चुके हैं उसको भी साथ के साथ क्या करते चलना है, रिवाइज करते हुए चलना है, क्योंकि जब तक टॉपिक पूरा होगा सॉइल ये अच्छा खासा आपके पास मटेरियल तैयार हो जाएगा, और आप उसे अगर रिवाइज नहीं करेंगे तो सारा का सारा उड़ता चला जाएगा। तो उड़ना उड़ाना नहीं है। क्लियर है? चलिए, अनिकेत जी का भी मुझे काफ़ी अच्छा रिप्लाई देखने को मिलता है आजकल। परमेबिलिटी की बात करी, इफेक्टिव स्ट्रेस की बात करी, सीपेज की बात करी, ठीक है, इन सारी बातों की हमने बात की है। और अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है फ्लो नेट। इसके बारे में हम कल बात करेंगे, ठीक है। फ्लो नेट कल कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जो हमारा टॉपिक शुरू होने वाला है वो कंप्रेसिबिलिटी है, जिसमें हम कॉम्पैक्शन एंड कंसोलिडेशन के बारे में बात करने वाले हैं सॉइल में। और आपको मैं एक बात बता देता हूं, जितना इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताया भी होगा कि पहला चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है एग्जामिनेशन में, उसी तरह जो न्यूमेरिकल छोटे-छोटे बनते हैं सॉइल के अंदर वो कंसोलिडेशन या फिर आप कह सकते हैं कॉम्पैक्शन या फिर टोटल मैं कह सकता हूँ कंप्रेसिबिलिटी से बनते हैं, तो वो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। सभी लोग उसमें प्रेजेंट रहें, लाइव रहें, ताकि हम उस टॉपिक को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से कवर अप कर सकते हैं। क्लियर रहेगी बात? चलिए, तो कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है, टेलीग्राम का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जा रहा है, आप टेलीग्राम में लिंक में जुड़ सकते हैं। और कोई भी प्रॉब्लम होती है आप टेलीग्राम कर दीजिए। बाकी कल के लेक्चर में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.
Subscribe to Success and press the bell icon to get all the latest videos.